नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके साथ santre ki mithaai की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ऐसे तो इस मिठाई को बहुत से लोग संतरे की बर्फ़ी, संतरे की जेली, TurkishDelight बोलते हैं। आप नाम कुछ भी दें, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी ये मिठाई लगती है। खासकर बच्चे को ये मिठाई काफ़ी पसंद है। मेरे बेटे को इतनी पसंद आई कि वो बार-बार मुझसे मांगे जा रहा था। ये मिठाई जितनी टेस्टी लगती है, बनाना उतना ही आसान है। तकरीबन इसे आप 10 मिनट में तीन इंग्रेडिएंट से बना के तैयार कर लेंगे। संतरे की इस मिठाई को सही तरीके से बनाने के लिए पूरा वीडियो वॉच कीजिए बिना स्किप किए हुए, जिससे कि आप इस मिठाई को सही तरीके से बना सकें। इस संतरे वाली मिठाई बनाने के लिए मैंने चार संतरे लिए हैं। तो सबसे पहले हम इन संतरों को हमें जूस निकालना है। आपके पास किसी भी तरह का जूसर हो उसे आप जूस निकाल लें, नहीं तो इसे हाथ से भी दबाकर आसानी से इसका जूस निकाल सकते हैं। तो ये मेरे पास ये छोटे वाली जूसर है, उससे हम जूस सारा निकाल लेंगे। यहाँ पर हम एक बॉल लेंगे, उसके ऊपर छन्नी रखेंगे और हम जूस को छान लेंगे, क्योंकि जूस में बहुत बार बीज और रेशे होते हैं, इसलिए यहाँ पर हम जूस को नाप लेंगे। तो यहाँ पर मैं हमने जो जूस निकाला वो तकरीबन डेढ़ कप है। अगर आपको कम जूस निकले तो आप उसमें थोड़ा सा जूस और ऐड कर सकते हैं या तो पानी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर हम इसी टाइम पर हम जूस में फूड कलर डालेंगे। अगर आप चाहें तो बिना फूड कलर का भी बना सकते हैं, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं होगा, लेकिन देखने में थोड़ा फीका फीका लगेगा। तो यहाँ पर हम एक चौथाई कप कॉर्नफ्लोर लेंगे और जूस में हम अच्छे से कॉर्नफ्लोर को मिक्स कर लेंगे। इस जूस को हम साइड में रख लेते हैं और आगे का काम कर लेते हैं। तो हमें मिठाई सेट करनी है तो एक बर्तन लेंगे, आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक केक टिन लिया है जिसमें हम घी अच्छे से लगा देंगे सभी तरफ से, जिससे कि जो मिठाई है वो आसानी से निकल जाए। तो देख सकते हैं हमने अच्छे से इसे ग्रीस कर लिया है। अब इस मिठाई बनाने के लिए हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें हम हाफ कप पानी और एक कप चीनी डालेंगे। गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और कंटिन्यू चलाते हुए हमें तब तक इस चाशनी को चलाना है जब तक कि चीनी अच्छे से घुल ना जाए। अब इस चाशनी को हमें तब तक पकाना है जब तक कि इसमें इस तरह से एक तार की चाशनी ना आ जाए। हमारी जो चाशनी है एक तार की बन गई है। तब इसमें हम जूस में हमने कॉर्नफ्लोर मिला के रखा था उसे हमें इसमें डालना है। तो सबसे पहले आप जूस को अच्छे से मिक्स कर दें क्योंकि कॉर्नफ्लोर है जो तले में जाके बैठ जाता है। तो यहाँ पर हम चाशनी में हम जूस को डाल देंगे और इसे हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी आप इस जूस को चलाना बंद कर देंगे तो इसमें जो गुठलियाँ बनना शुरू हो जाएगी, इसीलिए इसे हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। देख सकते हैं हमारी जो मिठाई है उसे पकते हुए तकरीबन दो से तीन मिनट ही हुए हैं। इस तरह से जो मिठाई है गाढ़ा होने लगी है। तो इस मिठाई को हमें इसी तरह कंटिन्यू चलाते हुए पकाना है जब तक कि, कि मिठाई गाढ़ी ना हो जाए और तला ना छोड़ने लगे। जैसे ही आपकी मिठाई थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए और तला छोड़ने लगे तो उसे आप सेट करने वाले बर्तन में ट्रांसफ़र कर दें।
हल्का सा बर्तन को इस तरह से हिलाए डुलाएँ जिससे कि आपकी जो मिठाई है अच्छे से फैल जाए और अच्छे से सेट हो। तो देख सकते हैं मैंने इस मिठाई को तकरीबन एक से डेढ़ घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख दिया था, तो ये मिठाई अच्छे से सेट हो गई है। अब इस मिठाई को हम काटेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चॉपिंग बोर्ड लिया जिसके ऊपर इस तरह से उलटकर हल्का सा ऊपर से मारेंगे जिससे कि आसानी से हमारी मिठाई बाहर निकल जाएगी। देख सकते हैं अच्छे से हमारी जो मिठाई है वो बाहर निकल गई है। अब अपने मनपसंद साइज में इसे काट लें। आपको बड़ी पीस की मिठाई अच्छी लगती है तो बड़े पीस काटें, छोटे पीस की मिठाई अच्छी लगती हो तो छोटे काट लें। तो यहाँ पर मैं छोटे-छोटे पीस की काट रही हूँ। संतरे की ये मिठाई आपको पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। तो यहाँ पर मैं चीनी का बूरा ले आई हूँ। अगर आपके पास चीनी का बूरा ना हो तो आप पिसी हुई चीनी का भी यूज कर सकते हैं। तो आप इस संतरे की मिठाई को काटते जाएं और चीनी में इस तरह से लपेटते जाएं, जिससे कि इस जो मिठाई की टेस्ट और भी बढ़ जाता है, खट्टा मीठा टेस्ट काफ़ी अच्छा लगता है। तो यहाँ पर मैंने सारे पीस को इस तरह से काट कर चीनी के पाउडर के ऊपर इस तरह से मैंने रख लिया है और ऊपर से हम थोड़ा सा चीनी का पाउडर इस तरह से छिड़क देंगे, जिससे कि आपकी जो मिठाई है देखने में भी सुंदर लगे और साथ में खाने में भी इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाए। संतरे की मिठाई को इस तरह से चीनी के साथ अच्छे से लपेट देंगे। खासकर ये मिठाई बच्चों को काफ़ी पसंद आता है। मेरा बेटे को ये मिठाई काफ़ी पसंद आया, वो बार-बार मुझसे मांगे जा रहा था और खाए जा रहा था, उसे काफ़ी अच्छा लगा। तो इस मिठाई को हम दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे, क्योंकि हमने जिस थाली में इस मिठाई को पाउडर के साथ मिक्स किया था उसमें एक्स्ट्रा चीनी है, तो इसीलिए हमने यहाँ पर अलग प्लेट में ये सारे मिठाइयों को निकाल लिया है। एक बार आप इस संतरे की मिठाई घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर में सबको काफ़ी पसंद आएगा। बिल्कुल जेली की तरह ये मिठाई लगती है, खट्टी मीठी स्वाद है, सबको काफ़ी पसंद आएगी।